हेलो बच्चों बच्चों आज हम सेकंड क्लास की हिंदी की worksheet 30 करेंगे। बच्चों, इस वर्कशीट में आपकी हिंदी की बुक के नटखट चूहा पार्ट के प्रश्न दिए गए हैं। चलो उनके उत्तर समझते हैं और करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, उचित शब्द छांट कर खाली स्थान भरो। हमें बॉक्सेस में कुछ शब्द दे रखे हैं, हमें सही शब्द को सही खाली स्थान में भरना है। फर्स्ट है, चूहा कपड़े से डैश बनवाना चाहता था। जब आप नटखट चूहे की कहानी पढ़ोगे तब आपको पता चलेगा कि चूहा कपड़े से टोपी बनवाना चाहता था। सेकंड है, दुकानदार ने चूहे को डैश कपड़ा दिया। तो दुकानदार ने चूहे को रेशमी कपड़ा दिया था। थर्ड है, चूहे ने अपना चेहरा डैश में देखा। चूहे ने अपना चेहरा आईने में देखा था। फोर्थ है, चूहे को दर्जी पर डैश आ गया। तो चूहे को दर्जी पर गुस्सा आ गया। नेक्स्ट है, सिपाहियों के बीच से चूहा डैश निकल गया। सिपाहियों के बीच से चूहा सरपट निकल गया था, यानी जल्दी जल्दी भागकर निकल गया था। सेकंड क्वेश्चन है, नीचे दिए गए शब्दों को उनके अर्थ से मिलाइए। हमें नीचे जो शब्द दे रखे हैं उनके सही अर्थ से उन्हें मिलाना है। जैसे पहला शब्द है आईना। आईने का मतलब क्या होता है? शीशा। बेवकूफ। बेवकूफ का मतलब होता है, उसका अर्थ होता है मूर्ख। आदेश। आदेश का अर्थ होता है किसी को आज्ञा देना। सिंहासन। सिंहासन का अर्थ होता है राजा के बैठने का आसन, जहां राजा बैठता है उसे सिंहासन कहते हैं। सुनहरे। सुनहरे का अर्थ होता है सोने के रंग के। नटखट। नटखट का अर्थ होता है शरारती। थर्ड क्वेश्चन है, नीचे दिए गए वाक्यों में सही के लिए सही का और गलत के लिए गलत का निशान लगाओ। फर्स्ट है, टोपी में दर्जी ने सितारे जड़े थे। क्या ये सही है? नहीं, ये गलत है। टोपी में दर्जी ने सितारे नहीं जड़े थे, टोपी में दुकानदार ने सितारे जड़े थे। दर्जी ने तो सिर्फ टोपी बनाई थी। सेकंड है, चूहे ने आईने को पटक दिया था। यह भी गलत है, चूहे चूहे ने आईने को पटका नहीं था, तो इसके आगे गलत का निशान लगा लो। नेक्स्ट है, राजा ने चूहे की तुलना राजकुमार से की थी। यह सही है, इसके आगे सही का निशान लगा लो। नेक्स्ट, चूहे ने राजा की नाक कुतरने की बात की थी। यह भी गलत है, चूहे ने राजा की नाक कुतरने की बात नहीं की थी। नेक्स्ट है, सभी दोस्त चूहे से उसकी कहानी सुनना चाहते थे। यह भी सही है, सभी दोस्त चूहे से उसकी कहानी को सुनना चाहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, समझिए और रेखा खींचकर मिलाइए। हमें समझना है और रेखा खींचकर मिलान करना है। फर्स्ट है दर्जी। दर्जी क्या बनाता है? कोट बनाता है, तो कोट से दर्जी को मिला दो। नेक्स्ट बढ़ई। बढ़ई लकड़ी से कुर्सी बनाता है तो कुर्सी दिखा रखी है, कुर्सी से मिला दो। किसान, किसान क्या करता है? खेती करता है तो खेती वाले चित्र से किसान को मिला दो। अगला है कुम्हार। कुम्हार मटके बनाता है, इसलिए मटका जो जहाँ पर बनाओ तो मटके से कुम्हार को मिला दो। तो बच्चों, ये थी हमारी क्लास सेकंड की हिंदी की worksheet 30. आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए।